दिलही पोलिस ना रड़ार पर शे थोड़ा दिवसु पहला जेक राजस्थानी राजदानी जैपूर मा पण आवोज एक किस्सो सामय आवियो थो तेज रिते दिलही पोलिस ना खुलासा बाद आ रेकेट मा संडुवाईला लोको ना सीधा संबंदु बांगला देश साथे हुवानू सामय आवियो शे तेविज एक घटना त्यानी हॉस्पिटल मा थी पन सामय आवि शे राजदानी जैपूर मा मुख्यत्वे त्रोण खान अंगी हॉस्पिटल ना नाम सामय आविया हता जिमाथी सवथी मोटी छेतर पिंडी राजदानी जैपूर नी फॉर्टिस हॉस्पिटल मा जुवा मड़ी हती नकली एनोसी ट्रांस्प्लांट माटे रकम नकी करिया पच्छी बांगला देश थी लोकों ने लाववा मा आव अने तेमने हॉस्पिटल मा थी रजया आपवा मा आवी हती जियां डॉक्टरों और मेडिकल स्टाफ तेमनी जानवनी करता हता तेवोज एक किस्सों दिल ही थी पन जुवा मड़ी रही छे जगता पास चाली रही छे परन्तु ए जुवा नू रही हू क्या रैकेट मा सामि लोकों नो पन संबंद उचे के केम राजस्तान में जड़पाल आरोपियो बांगलादेशी लोकों साथे कोना संबंद महाता दिली पुलिस ने अंतराश्ट्रेय किड्नी रैकेट का बड़ा परदा फाश किया है ये रैकेट जो इस रैकेट में कई अस्पताल शामिल है इस अस्पताल के कई नामचीन डॉक्टर्स हैं उनके समपर्क सीधी दोर से बांगलादेश से बताये जा रहे हैं वहां से लोगों को बुला कर उनके ओरगन ट्रांस्प्लांट कर दिये जाते हैं यानि अंग प्रत्यारोपन क्यर दिया जाता है ऐसा ही एक मामला कुस समय पहले राजस्तान की राजदानी जैपूर से भी देखने को मिला था जहां पर ACB की कारवाई जब देखने को मिली तो कई नामचीन अस्पतालों के नाम सामने आए जिसमें से मुख्यता मैं बात करूँ तो तीन ऐसे नामचीन अस्पताल जिनकी ब्रांचेज ना केवल जैपूर म में हैं हम बात कर रहे हैं फॉर्टीज अस्पताल एस्टी सी अस्पताल और मनीपाल अस्पताल की जो सीधी दोर से फरजी एनोसी मामले में और फरजी और्गन ट्रांस मामले में लिप्त पाया गया था ऐसे में जब इस बात का देखने को मिले जो चौकाने वाले थे कई गिरफतारिया भी की गई फॉर्टीज अस्पताल के दो ऐसे बड़े नामचिन डॉक्टर्स भी थे जो सीधी दोर से और्गन ट्रांस्प्लांट के फरजी मामले में निकल कर उनका नाम सामने आया था फॉर्टीज अस्पताल लगतार सवालों के गेरों में था प्रसासनिक कारवाई भी इन पर की गई है अगर मैं बात करूँ उन डॉक्टर्स की जो सीधी दोर से इस पूरे मामले में लिप्त थे और उनकी गिरफतारी भी की गई थी अब दिल्ली में जब ये मामला उजागर हुआ है तो सबसे बड़ी बात है कि जो लिंक बांगलादेश में फॉर्टीज अस्पतालों के निकल कर आये थे तो कहीं वही संबन दिल्ली के जो अस्पताल है जो पुलिस की सीधी दोर से समिर रडार पर है तो उनी व्यक्तियों से तो कहीं उनके संबन नहीं है कैमरा परसंद मनुख शर्मा के साथ मैं प्रशांत यादाव इंडिया नियूज जैपूर अरबात मिन आधारे तिनी गाडी ने रोकी धरपकड माटीनों प्रयास करायो हतो इधर मियान बुटलेगरे पोलिस करमशारी पर गाडी चड़ा विदय हत्यानों प्रयास करयो हतो जेमां PSI स्वब अचाव माई क्राउन फाइरिंग करयो हतो बाद मां गाडीनों जे थी बुटलेगर अने कॉंस्टेबल सामे हत्यान प्रयास अने प्रोहिबिसन नों अलग-अलग गुनों दाखल करायो हतो आ कॉंस्टेबल निता चोदरी रिल्स बनावा न कारणे पन वधारे जानी ती बनी हती पोलिस करमशारी होवा छता बुटलेगर ने सात आपयो तेमज गाली मां शराब नी हेरा फेरी करी PSI पर गाली चड़ावी देवाई तेम छता आरोपी सामे थी पकड़ायो नहीं तेसा हितना गंबीर गुना मां संडों नी होवा ना कारणे आ मुद्दो राजी भर मां चर्चानू कैंद्र बनी होतो निताबेन वसंबाई चोधरी के जे यूरार्शी जाड़ेजा साथे बुटलेगर साथे एमनी हाजरी बच्चाव पोलिस जसन अने पूरोकाच पोलिस जिलाना LCB न अधिकारियों ने जारे थार जीपनी अंदर मड़ी अने इमने थोबावन प्रहतना करया बाद बुटले दोरा जहरे पोलिस पार्टी उपर थार गाड़ी चड़ावी अने इमनी उपर जान लेवानों प्रहास करा बदल इमनी उपर 307 नी कलम दाखल थेली जे एमेपसी कोट एडिशनल चीप जुडिसिल मेरिशेट कोट भचाउदरा 307 ना गुना मा निताबिन वसरमपाई चोधरी ने जे जामी नापवा मावे आथे जामी नोडर रद करे हो छे पोलिस एजन्सी ने एमने एरेश करवानों पन हुकम करे हो छे महिला पोलिस करमचारी ने हत्यान प्रयास ना गुना मा निचली अदालते तेना रिमांड नी मांगनी फगावी दिदा बाद बीजा दिवसे तेने जामी नाप्या हता जिती पोलिस करमचारी और वकील आलम मा दोड़धा मशी गई हती अने पोलिस द्वारा आ जामीन रद करवा माटे सैसंस कोट मा अपिल करवा मा आवी हती जिनी मंगलवारे भचावनी सैसंस अदालत मा सुनवनी यूजवा मा आवी हती सरकार पक्स एवी दलील करवा मावी हती के नीता वश्राम चोदरी एक पोलिस कर्मुचारी होवा छता त्यने बुटलेगर ने साथ आप्यों छे तेमज थार माथी शराब मडियावता भूमी का पन शंकास पदु छे गंबेर गुनों तेमज सोसाइटे नों मोरल डाउन थाए ते प्रमाण नों बनाव होवा थी आकिस्सामा धाक बेसार ती कारिवाही करवी जरूरी बनी रही शे जोती सैसंस्क अदालते बन्नेपक्स नी दलिलोंने सांभडी ने नीता वश्राम चुद्री ना जामिन रद करिया हता तेमज पोलिस ने लेडी कॉंस्टेबन नी धरपकड करवा माटे आदेश आप्यों होतो जिदि हाल लेखे थाती जिएस्टी नी रकम बाद थेली कामोना बिल मंजूर करवा मा आविया शे जिनलाई सर्पंच संगठन द्वारा आविदन पत्र आपी विकासना कामोना एस्टिमेट माथी जिएस्टी काडवा मांग करवा मा आविया आविशे मारिया हाटीना तालुकामा अत्यार सुधी जे कोई विकासना कामो थाया ते कामोना बिल मा जिएस्टी लगाव्या वगर जिएस्टी नी रकम काब्या वगर थेल कामोना बिल मंजूर करवा मा आविया हता परन्तु गत तारिक 14 मार्च 2024 न रोज पचिदी मार्या हाटी ना तालूकाना तमाम कामोना बिल मा अढ़ार डका लेखे थती GST नी रकम बाद करी थहल कामोना बिल मनजूर करवा मा आवे छे जेनी सामे नीचे ना कार्णो सर माडिया हाटी ना तालुकाना तमाम सरपंचोनो सक्खद विरोध करी नाबूत करवा मांग करी छे दरेक मंजूर थहल काम मा एस्टीमेट मुझब काम करवा माटे खरीद करवा मा आवेल माल पर GST मुकवा मा आवे छे तेम छता थहल काम ना बिल मंजूर करती वक्ते फरी थी बिलना अढ़ा टका लेखे थती रकम GST वसूल करवा माटे बिल माथी कपात करवा मा आवे छे एटले कि कोई पन काम माटे बे वक्खत GST वसुल करव मावे छे जे आयोग्य छे एककज गाम मा बे बे वक्खत GST चुकाव पडे छे कोई पन काम मा बे वक्खत GST वसुल करव माटे सरकार नी कोई जोगवाई न थी के योजना न थी तेम छता तालुगामा 14 मार्च 2024 पचिदी काम माटे खरीद करेल माल पर अढ़ार चका GST चुकाववा छता बिल माथी पन GST नी रकम सिद्धिज कापव मा आवे छे दरे कामा बे वक्खत GST नी रकम भरपाई करवा थी ठता काम नी लागत वधार ये आवे छे जेना थी काम नबडा थवानी सक्यताव नकारी सकाई तेम नथी, जेना थी प्रजाने पन गामना पदाधिकारियों प्रते अज संतोस थाई छे, आतके माडिया हाटीना तालुका सर्पंच संगठानना प्रमुक कि सोर भाई, दाना भाई, दयातर तथा सर्पंचो द्वारा जी एस्टी नाबूत करवानी मांग साथे, कचेरी खादे तालुका विकास अधिकारी, पावराने आविद्धन पत्र आपीम। साडाना प्रिंसिपल डीपी गामित, इंडियन रेड क्रोस सोसाइटी ना पुर्व प्रमुक सुहास भाई पतेल, पवन भाई सहित मुट्टी संख्या मां विद्ध्यार्थियो, तेमज बनास नर्सिंग स्कूल ना स्टाफ उपस्थित रहे होतो, आ तालिम मां विद्ध् के अन्य कोई दुरघटना थाए, तो के वीदी ते फर्स्टेड आपी राहत कामगीरी करी सके, ते हेतू थी आ कारेकरम नू आयोजन करो मां आवी होतु। दर्तिकम जो दिधास्टर होई तो नर्सिंग स्टूडन्ट काई रिते फर्स्टेड आपी आने लोकों नो जी बचावी सके, एना माटे नी आ एक दिवस नी आजे एक तालिम राखवा मां आवेलेचे। रेड क्रोस सोसाइटी जरबती, CPR ना क्रेंप केंपनी तालिम आपामा आवी आने अमने CPR विशे सिखवाडवा मां आवे उके, के वी रिते पेशंटने CPR आपी शकाए, ताज काले के वी रिते सार्वार आपी शकाए, तेना विशे माही ते आपामा आवी। रेड क्रोस सोसाइटी विश्तरूत विडियो द्वारा आने प्रैक्टिकल द्वारा तालिम आपामा आवी। रेड क्रोस सोसाइटी द्वारा जानावामा आवी। के समग्र गुजरात मां 35,000,000 लोगोंने CPR नी तालिम आपवानू ध्याये छे, जेना अंतरगत बनास नर्सिंग स्कूल मां कारेक्रमनू आयुजन करवामा आवी। आजे बनास नर्सिंग स्कूल पालनपूर द्वारा जे विद्ध्यार्थियोंने CPR नी ट्रेनिंग अता फरस्टेट नी जानकारेनो पोग्राम करवाँ छे, जे अभिनननने पातर छे, अने अमों रेड क्रोस थी, अत्यारे अमारा चेर्में स्री गुजरा स्टेट अजाई पटेल नी मार्क दर्शन हेठर, गुजरात मां 35 लाक लोकोंने CPR नी ट्रेनिंग आपी अमनों धे छे, एना भाग रूपे अमें ट्रेनिंग आजे विद्ध्यार्थियोंने आपी छे अनों लाब लई, अने कोईकनी जिंगी बचावी शकाए ते ओ खास उद्देश चे, अ पार्किंग मां बे लूटारूओए कंपनी ना कर्मचारी पासे थी, बैग लूटवानों प्रयास करयो हतो, परन्तु कर्मचारी ये तेनी पासे थी, सक्ती साथे लडाई करीने बैग ने लूटी लेदा बचावी हती, जो के तेस थड़े घना लोकों आ घटना जोई, पर परन्तु कोई ये आगड आवी ने तेनी मदत करवानी तस्दी लिधी ना हती, हाँ ए वात साची हती, के पाचरी थी बद्धाय कर्मचारी नी हिम्मतना वखान करिया, आ समगर घटना बिल्डिंग मां लागेला CCTV कैमरा मां कैत थाई गई हती, महीती आपता चडियाल ना र परन्तु तेने बैग छोड़ी ना हती, दर्मियान लोकों ने एकट्ठा तता जोई, लोटारों कार मां त्यां थी नासी छूट्या हता, गुरुदेव लाले जनावियो क्या बैग मां लगभग अड़ी लाग रुपया नी रोक कड़ हती, तेने कही हो के तेने आम माम अने बरारी विधान सबानी वच्चे मध्धुरा गां पासे मार्गर संपर्क टुटी गएो छे, जिनाकार ने लोकों ने जीव जोखम मा मुकीने अवर जवर करवानी फरज पड़ी छे, स्थानिक लोको लाकडी ना सहारे अवर जवर करी रहया छे, जिनाकार ने तेमने भारे हालाकीनों सामनों करो पड़ी रही हो छे, जारे स्थानिक लोकोई जणावियुक के मध्धुरा पासे त्रोण महीना थी पूल बनावानु कामगिरी चाली रही हो छे, जेमा ब्रीज नो एकपन पिल्लर बनावामा आव्यो न थी, वर्सादना कारने सेंसर काम करतु बं स्थानिक लोकोनों कहिवू छे कि काम सरू करता पहला डाइवर्जन करों मा आव्यो न थी, जेनाकारने आ इस्तिती सर जाई छे, स्थानिक लोकों वहली दके जिल्ला वहिवटी तंत्र द्वारा आ अंगे पहल करे ते भी मांग करी रहा छे क्या बात है कि यहां नया पूल बनता है, यहां जो है पाइब देना जरूरी था कम से दो तिन ठो बामा सब पानी निकालने के लिए, लेकिन कोन ठिकदार हैं यहां का पता नहीं, अज तक भी देखें, अभी कितना परशान होके टपता है इदार उतर जाता है, हम लोग कित सब्सक्राइब देना चाहिए, तो बड़ी लापर भाई है, उसमें पानी इस पार का पानी जान नहीं पा रही थी, पूरा पानी जा रहा है, आभागावन बाधित हो गया है, किसी तरह लोग जान जोकी में देखें, कौन सा जगा ही है, इतो माधूरा और दुरकापूर के बोड़ रहे हैं, यानि पोड़ा और बरारी के बोड़ रहे हैं, वर्तमान में नदी के जलिस्तर पर लगातार निजरानी रखा जा रहा है, महननन्दा, कोशी, गंगा सभी न दो कोए जलिस्तर पर डेली रिपोर्टिंग सुभई और श्याम का लिया जा रहा है, नदी का वर्तमान में कुछ जगह पर राइजिंग था, लेकिन आज सुभई के रिकोर्ट के अनुशार सभी जगह पर फॉलिंग ट्रेंड है, कुर्शिला में कोशी में क्यों की पानी छोड़ा गया है, वेरास से, उसकी वाज़से थोड़ा सा कुर्शिला में अभी वर्तमान में आज दिन भर राइजिंग टेंड रहेगा, हम पुम्मीद है कि कल तक वो भी पिर डाउन वार्ट स्टेंड उसका सुरू हो जाएगा, वर्तमान में सभी जगह तरपन पूरितरे सुरक्षित है, फड़ फाइटिंग के तहर जितने भी कारे किये गए वो पूरितरे मोड में है, जहां कहीं भी किसी प्रकार के कटाव का अन्य समस्टा का सिकात आ रहा है, समनी कोदा दिकारी जाकर उस पर धरहतल पर कारीव कर रहे हैं। भावनगर जिल्ला मा सांसुधी मा सिजन नो कुल सरे रास वर्साद 218 मिलीमीटर थाई गयो छे। जेथी भावनगर मा आ चोमासा मा सिजन नो कुल वर्साद 155 मिलीमीटर थाई गयो छे। भावनगर नजिकना सिहोर मा पन आजे 2 मिलीमीटर वर्साद वर्सी गयो। ज्यारे गारियाधार अने पाली दाणा मा पन 2 मिलीमीटर वर्साद नोंधायो हतो। ज्यारे वर्साद नी ज्या जरूर छे तेवा तड़ाजा पन्थक मा आजे 5 मिलीमीटर वर्साद नोंधायो हतो। जिल्लामा आ चोमासामा त्रों टालुकामा 10 इंच के तेना थी वधू वर्साद वर्सी गयो छे। जेमा 100 वधू वर्साद महुआ तालुकामा 342 मिलीमीटर एटले के अन्दाजे 14 इंच थी थोड़ो ओछो वर्साद वर्सी गयो छे। जेरे वल्लभी पूर्मा 287 मिलीमीटर एटले के अम्रेली जिल्लामा 4 दिवसना विरामबाद फरी वर्सादी महुआ ते वादड शाया वात अवर्साद महुआ तो। वक्सरा शहर अने तालूका मा ग्रामिय विस्तार मा वर्साद पड़ियो अने आसपास ना ग्रामिय विस्तार मा चर्मर वर्सादी माहुल चुवा मड़ियो तो गणा दिवस ना विरामबाद वर्सादी माहुल चवायो शे चार दिवस पहला आविस्तार मा पड़ेला नूत पात्र वर्साद ना कारणे वडियाना सुर्वो डेम अने बखसराना मुझियासर डेम मा नवानीर नी आवक थाई हती जिना कारणे आसपास ना खेडुतों मा खुशी नो माहुल छवायो शे अमरेली जिल्लाना दरिया काठे राजुला जाफराबाद कोश्टल बैल्ट विस्तार मा असय गर्मी साथे वादड़ो घेराया शे अने वर्सादी माहुल चुवा मड़ी रही हो शे जोके हजुक एटलाक खेडुतों सार वर्साद पड़वानी आशे रह जोए रही हो शे जुन्नागर जिल्लाना मारिया हाटी ना तालुकामा एक अठवाड़यान विराम बाद फरी मेग राजानू आगमन थे उशे जुन्नागर जिल्लाना मारिया हाटी ना सहर तेमज गीर पंथक मा छेल्ला एकाद अठवाड़या थी वर्सादे विराम लिधा बाद गई काल सवार्थीज धीमी धारे वर्साद सरू थाई हो तो जेना कारने खेडुतों मा आनननी लागणी जोवा मड़ी हती तो बीजी तरफ प्रथम वर्साद माज थेल वावनी ना कारने खेतर मा रहला पाकोने बन नव जिवन मड़वा पामसे तेवा विसताना खेडुतों द्वारा जनवा मा आवी हती तो बीजी तरफ प्रत्थम वर्साद बाद सतत वधी रहेल असाहियक गर्मी थी पन लोकों ने आंसीक रहात माड़ी हती त्यारे गत रोज मेग राजाने बीजी इनिंग ना कारने धरती पुत्रों तथा आम जनता खुश-खुश धोराजी माँ वर्साद बाद रस्ताओने हालत कफोडी बनी शे अने वाहन चालकोंने वाहन चलावमाँ हालाकी नुँ सामनों करवो पड़ी रहेयो शे राजकोट जिल्लाना धोराजी माँ वर्साद बाद सहर ना अनेक रस्ताओन धोवान थयू छे धोराजी सहर नी वाद करिये तो धोराजी सहर मा अनेक जग्याए रस्ताओ वर्षादना कारने धोवाई गया छे अने खाड़ा पड़ी गया छे रस्ताओ उपर वहन चालकोंने वहन लई अने नीकडवो पन मुश्किल बनियू छे अने रस्ताओ नू धोवान थदा रहधारियो अने वहन चालकोंना भारे रोस छे रस्ताओ बनावता समय जे मैटल काकरी उप्योग मां लेवाई हती तेना उपर थी डामर धोवाई गयो अने जेनाकारने हवे काकरीनाकारने वहन सिलिप थवाना बनावपन बनी रहया छे त्यारे लोको भारे हाला की अने जीवना जोख में रस्तो पसार करवा मजबूर बनिया छे रस्ताओ जाने मगर मचनी पीट समान बनिया होए तेवू लागी रही उछे रस्ताओ बाबत नी तो बात करो मतमें अजे पहला वर्षत तीने जिरस्ताओ बधी बजुना गल्यू गरों के मेंडरों गरों बधी बजु के कोई खाडा ने एवडा पड़ी किया है कोई रजुवात करवा चेता है कोई तंत्र काने बात ने लेतो नथी चीप अपिसर अधियरे सासन मा है नगरपालिका मा डेप्यूटी कलेक्टर नी जवब दरी है बदाई रजुवातों करवा जाए लेखी तापे है पड़ थता है कोई ब्यान देतू नथी दोराजी ना वर्षाद नेकाने रोड रस्ता तर्की से बीसमा रालत मा दोवाई किला जे आ रस्ता वैवड़ दार ना सासन मा बदाई थयला आता जे गिरेंटी पिरेद मा होआ चाता तो नो डेवर वर रस्ती डेवर रस्ती या रिपेरिंग था तू नथी दोराजी ना लोकोनो आकशेब चे के दोराजी मा नगर पालीगा मा छला डोड वर रस्ते वर रस्ती या रिपेरिंग था तू ना थी वहिवडड़ना सासन मा स्थानिको हैरान छे दोराजी मा नजीव वर्सात बाद रस्ताओ हालत कफोडी बनी चे रस्ताओ एटली हदे बिदसमार बनी चुक्या चे कि रस्ता मा खाडा केर खाडा मा रस्तो एज समझों मुस्किल बनीऊ छे। रस्ता पर पत्थरों जोवा मडे छे। गाडियों स्लीप थवान बनाव वद्या छे। तंत्रना जवाबदार अधिकारियों ना पेड़नों पाणी हलतु नथी। त्यारे तातकालिक धोरणे रस्ता रिपेर धाई एवी मांग लोको करी रहा चे। काईदेसर ना पंग्ला लेवा तो गरंटी प्रियेट मां काम सारुता है। बीजेपी नी सरकार ने लेना वह वाटनार मां बीजेपी ना अधिकारी होई। अन्य जो कुंत्रक्तरों से इपन बीजेपी ना मलत या मांस होई। लजेथी करीन खाली नोतिस आपे खाली आप नगरपालीकाना चीपोपिशर और वैवाटदार स्री नूँ पन ध्यान दोरेल छे। अन्य आ रस्ताव ताटकालिक लोकोने शुविदा मात सारा थाए। ते माते। नगरपालीकाने पड़ में सुतना आपी छे। चीपोपिशर ने और वैवाटदार ने पन चीप आपी छे ते नबड़ा थेल छे तेना कारणे आ एक वर्षाद मा पौन दोराजी नगरपालीकाना जे रोड रस्ता छे ते खराप थेल छे खाड़ा थे गयले छे। दोराजी नगरपालीकाना वैवाटदार नी शासन छे अने हाल वैवटदार ना शासन मा रस्ताना काम मा भयंकर्व रष्टाचार थे खे अने अधिकारियों मात्रने मात्र कॉंट्रेक्टरने नोटिस फटकारी अने धन्यता अनुभवे छे।